Hlo Dosto, welcome to daily one question practice series for CSIR NET LIFESCIENCE 2023। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज की इस वीडियो में हम कौन से क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने वाले हैं। तो देखिएगा आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन हमारे सामने आया है वो आया है मॉलिक्यूलर बायोलॉजी से, और क्वेश्चन का जो टॉपिक है वो है एक्सीजन रिपेयर सिस्टम, यानी सेल के अंदर जो रिपेयरिंग सिस्टम होता है उसके रिगार्ड में क्वेश्चन है। लिखा है जो एक्सीजन रिपेयर सिस्टम होता है replace a short stretch of DNA around the site of damage, यानी जब डीएनए में डैमेज हो जाता है तो वहां का जो छोटा छोटा पार्ट है उसको रिमूव कर दिया जाता है, फिर वहां नया ऐड किया जाता है, किसमें, इस एक्सीजन रिपेयर सिस्टम में। The following statement are made about nucleotide excision repair in E coli, मतलब इकोलाई के अंदर जो न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर होता है वो उसके रिगार्ड में आपको चार स्टेटमेंट देके रखी है, पूछा है कौन सा स्टेटमेंट यहां पर सही है। ठीक है, तो ये जो एक्सीजन रिपेयर सिस्टम होता है ये दो टाइप का होता है, बेस एक्सीजन रिपेयर और न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर। ये क्वेश्चन कहाँ से है, न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर से है। तो ऑब्वियसली पहले हम इसके बारे में जान लेते हैं, फिर हम बात करेंगे उसके ऑप्शंस की, इसके सही आंसर की। ठीक है, तो देखो यहाँ पर ये जो डायग्राम है ये है nucleotide excision repair in E coli. तो सबसे पहले क्या होता है, ये हमारे पास एक डीएनए है जिसके अंदर डैमेज है। ये जो रेड मार्क दिखाया गया है ये है डैमेज जो किस डीएनए के अंदर हो रखा है और इसको ठीक करना है। तो यहाँ सबसे पहले कौन आता है, एक डाइमर आता है ए का और एक डाइमर आता है बी का। इसको कहा जाता है यूवीआर ए और यूवीआर बी। ये क्या है, ऐसे प्रोटीन है जो हेल्प करते हैं इस डैमेज को रिकवर करने में, रिपेयर करने में। ठीक है, तो सबसे पहले ये जो डाइमर है ए और बी, ये आपस में बन जाते हैं एक दूसरा डाइमर। ठीक है, यहाँ पर ए बाइंड कर लेता है ए, मतलब ए पहले ही ए से बाइंड था, बी पहले ही बी से बाइंड था, यानी होमोडाइमर था, लेकिन अब ये बन जाते हैं हेटेरोडाइमर। ठीक है, तो ये बनने के बाद फिर यहाँ पर क्या होता है, ये जो ए है बी है दोनों मिलकर क्या करते हैं, वेरीफाई करते हैं, ये देखते हैं कि कहां पर डैमेज हुआ है। अब जैसे ही यहां पर दिख जाता है कि डैमेज यहां हुआ है, मतलब कि ए का काम क्या है, ए का काम होता है रिकॉग्नाइज करना कि कहां पर डैमेज हुआ है। तो जैसे ही ये रिकॉग्नाइज हो जाता है उसके बाद एक बी और ये दोनों ए निकलकर चले जाते हैं, क्योंकि उनका काम हुआ खत्म। अब हमारे पास बचा है ये बी। अब ये बी कहाँ है, उस साइड पर है जहां पर डैमेज हुआ है। ठीक है, अब इसके बाद क्या होता है, अब इस डैमेज को रिमूव करने की बारी है। पहले क्या था, उसको डिटेक्ट करने की बारी थी, अब बारी है कि उसको रिमूव किया जाए। तो रिमूव करने के लिए दूसरा योद्धा होता है जिसका नाम है यूवीआरसी। अब ये यूवीआरसी क्या करता है, यहाँ पर यूवीआरसी आकर कट लगाता है, और ये कट कहाँ लगाता है, ऐसा नहीं कि इस पोर्शन पर ही कट लगेगा, बस थोड़ा सा थोड़ा इधर और थोड़ा सा इधर, इतने पार्ट पर कट लगाकर ये चला जाता है। फिर आता है यूवीआरडी। यूवीआरडी क्या करता है, जो कट लगा है उस पोर्शन को रिमूव कर देता है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं इस पोर्शन को अब रिमूव कर दिया गया है। तो ये काम होता है यूवीआरडी का। अब जैसे ही ये रिमूव हो जाता है फिर यहाँ पर आता है डीएनए पोल वन, जो आकर इसको नया फॉर्म कर देता है। फिर आता है लाइगेज, जो यहाँ पर गैप था बनने के बाद ये जो गैप था उसको सील कर देता है। तो ये काम होता है लाइगेज का। ठीक है, इतनी बात समझ आई। तो आपने यहाँ देखा कि कितने न्यूक्लियोटाइड बाहर निकलते हैं, बारह से तेरह। हालांकि एक में ही एक या दो में ही डैमेज हुआ था, लेकिन निकले कितने हैं, 12 से 13 न्यूक्लियोटाइड को वहां से रिमूव किया जाता है, फिर नया बनता है और फिर सील किया जाता है। So this is called nucleotide excision repair. यहां पर हमें एक बात और याद रखनी है कि प्रोकैरियोट्स के अंदर ये जो यूवीआरडी है, देखो जो यहां पर आया था जिसने रिमूव किया था, वो कितने न्यूक्लियोटाइड को रिमूव करता है, 12 से 13 न्यूक्लियोटाइड को वो रिमूव करता है। ठीक है, इतनी बात समझ आई तो अब ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। चलिए देखते हैं कि किस तरीके से इसमें दिया गया है। तो देखो ए में लिखा है कि जो यूवीआरबी है वो होमोडाइमर है, create the nick on one strand on both side of the lesion. ये बात तो सही है कि यूवीआरबी होमोडाइमर होता है, लेकिन वो कभी भी निक क्रिएट नहीं करता। What is nick? निक यानी कि कट लगाना, एक स्ट्रैंड पर कट लगाना उसे बोलते हैं निक, लेकिन यूवीआरबी निक क्रिएट नहीं करता है, तो ये स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। हमसे पूछा है सही स्टेटमेंट, तो ये भी हमारा गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा, क्योंकि इसमें ए दिया हुआ है। चलिए बी में लिखा है the 50-60 residue long stretch of DNA between the two nick is remove by the action of UVRD. UVRD remove तो करता है, लेकिन 50 से 60 नहीं, 12 से 13, तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। तो बी भी गलत है, तो यहां से बी भी चला गया। हमारा सही आंसर आ गया है सी और डी। चलिए देख लेते हैं। सी में लिखा है the gap generated is filled in typically by DNA pol one, यानी जो गैप वहां फिर बन जाता है रिमूव करने के बाद, उसे कौन फिल करता है, डीएनए पोल वन। बिल्कुल सही बात है। डी में लिखा है the distortion cause by the lesion is recognise and bound by UVRA UVRB complex, यानी जहां पर डैमेज हुआ है उसे कौन रिकॉग्नाइज करता है, यूवीआरए और यूवीआरबी का जो कॉम्प्लेक्स है वो रिकॉग्नाइज करता है। देखो कहाँ यूवीआरए और बी का जो कॉम्प्लेक्स है वो रिकॉग्नाइज करता है कि कहाँ पर डैमेज हुआ है, तो ये बात भी बिल्कुल सही हो जाएगी। तो सी और डी यानी कि third option will be the right answer for this question. ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन सॉल्व हमने कर लिया है। अभी भी अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। Till then bye bye, take care.